किसान भैया, ये जो देख रहे हैं मेरा खेत है, इसको जो है रोपित किया हुआ है और इसमें हमने जो है डीएपी भी डाला था, लेकिन फिर भी जो है इस प्रकार के जो घास हैं, चौड़ी पत्ती में जो आएगा, ये बहुत ज़्यादा जो है इसमें उगे हुए हैं। तो इसके लिए हम लोग जो है एक फार्मूला का यूज़ कर रहे हैं, जो कि टू फोर का ये जो सेलिस नाम से जो पाउडर फॉर्म में आता है, एक केडी पाउडर भी आता है, एक ये भी आता है। तो इसको जो है आज डीएपी में मिक्स करके जो है खेत में डालने वाले हैं। और इसमें हमने रिपीट भी डाला था, लेकिन रीज़न ये हुआ था कि हमने इसमें जो है जो पलारी था, पैरा था, गर्मी का, उसको हमने दबाया था, जिसके वजह से जो है रिपीट भी ढंग से काम नहीं किया, धान भी ढंग का ग्रो नहीं कर पा रहा है और इसमें यूरिया भी डल चुका है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे धान की ग्रोथ पूरी रुकी हुई है। रीज़न ये है कि नीचे जो है पैरा भरा हुआ है, उसके वजह से ये अभी ग्रो नहीं कर पा रहा है। साथ ही साथ पैरा के वजह से रिपीट भी ढंग के काम नहीं किया और इस प्रकार के खरपतवार जो है इसमें उग गए हैं। तो इसके लिए अभी जो ये जो आप देख रहे हैं सोल्यूशन, इसको जो हम अभी इसमें डाल रहे हैं। मैं इसको दो तीन दिन बाद आपको रिजल्ट भी दिखाऊंगा कि किस तरीके का इसका परफॉर्मेंस रहा है। तो किसान भैया, फाइनली आज जो है तीन दिन हो चुका है, तीसरा दिन चल रहा है। आप देखेंगे जो खरपतवार की स्थिति इस तरीके से है, ये बड़े आसानी से जो है टूट जा रहे हैं, मतलब ये गलना चालू हो गया है, नीचे साइड पूरा गल गया है। और धान भी आप देखेंगे थोड़ा सा फैला दिया है, जो कि टू फोर डी का मतलब रहता ही है, जब भी आप टू फोर डी डालेंगे धान फैल जाता है, थोड़ा स्ट्रेस में आ जाता है। अच्छी बात है, इसे थोड़ा कंसे वगैरह फूटने में भी जो है मदद करेगा। बाकी अगर आप जो है यूरिया या डीएपी या बालू के साथ भी टू फोर डी देते हैं तो काफ़ी कारगर जो है रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप स्प्रे नहीं कर पाते हैं तो उस स्थिति में आप देखेंगे बड़े आसानी से जो है ये टूट जा रहे हैं, जितना भी आप खींचो आसानी से ये खींचा जा रहा है। तो इस तरीके से जो है ये अपना डीएपी में डालने का रिजल्ट जो है देखने को मिला है। इसी तौर पे काफ़ी अच्छा है, अगर आप भी जो है इससे देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, अगर आपके खेत में चौड़ी पत्ती खरपतवार है तो। लेकिन धान पूरी तरीके से पूरा फैल गया है। अच्छी बात है, मुझे तो अच्छा लग रहा है कि चलो भाई कम से कम कंसे की संख्या एक या दो तो बढ़ेगी, हर एक जितने भी आप देख रहे हैं पौध उसमें एक या दो कंसे की संख्या तो निश्चित तौर पे बढ़ेगी।